नमस्कार आप देख रहें नियू जीटीन अपडेट आपके साथ मैं हूँ शिप्ता जाओ और बिल्टिन में सबसे पहले आपो खबर बताएं बिहार में चल रहें जमीन सर्वे के काम को लेकर भूमी सुधार एवं राजय समंती दिलिप जैस्वाल ने बड़ा दावा किया है नियू जीटीन से खास बाचीत में दिलिप जैस्वाल ने कहा किसी भी कीमत पर भ्रस्टाचार को बरदाश्ट नहीं किया जाएगा अब तक 40 से जादा अफसरों के खिलाफ कारवाई हो चुकी है आगे भी सक्त कारवाई जारी दहेगी मंती ने कहा कि अब सर्वे के लिए उनके मोबाइल पर फोन करने की जरूरत नहीं है क्योंकि उन्होंने समस्याई सब की सुनली है अब उनका समधान किया जा रहा है बहुत जरूरी होने पर ही लोग उन्हें फोन करें राजस सेवं भूमी सुधार मंत्री से बात किये है नियुजिटिन संफात ताता संजे कुमार ने सर कई इलाकों से भ्रस्टाचार की बात सामने आ रही है वीडियो वाइरल हो रहा है इसको कितनी गंभीरता से आप ले रहा है जिखिए भ्रस्टाचार का सिखायत और वीडियो वाइरल हो रहा है और वीडियो वाइरल होने के बाद कल बंदी के दीन भी कल कार्यालब बंद था हम लोगों ने तुरंट उसको निलंबित कर दिया फर्क सिर्फ इतना ही है कि भरष्टाचारी कोई बचता नहीं है राजस्विभागना चाहे बड़े से बड़े लोग हो और गलती से किसी का अगर एप्रोच या पैर भी आ गया तो फिर उसकी सजा तो दुगनी पक्का हो नहीं है और इसे चार दर्जन पहले तो तीन दर्जन मैंने कि चार दर्जन सरकील ओफिसर और डिसी एलार आज कारवाई का दंस झेल रहे हैं लेकिन मैंने अपना नंबर तब तक के लिए दिया था जब तक कि हम सारे समस्याओं को अख़वार और टीवी के माध्यम से जनत को बता नहीं दें और ये देखिए ये है मैंने दस से पंद्रे दीन तक सवाल का कलेक्शन किया कि जनता किस तरह का सवाल करती है और सवाल का कलेक्शन करके हमने करीब करीब सोले सवाल का कुश्यनायर तयार किया और उसके लिए हमने लगातार अख़वार में आज अगर आ पज़स्विभाग का एडवर्टीजमेंट आता है और इस एडवर्टीजमेंट के माध्यम से हम जनता को किलियर करते हैं कि आपका क्या जवाब है तो मैंने अपना नंबर मुबाइल नमबर एक मंतरी ने इसलिए दिया था कि हम जनता का कोश्चनायर ले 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 कोश्चन ले ले कोश्चन मुझे मिल गया क्योंकि उसके बाद एक ही कोश्चन बारवार आ रहा था कि बंसावाली का कैसे क्या होगा दाखिल खारीज का क्या होगा तो मेरा जब कुश्चनायर आ गया तो अखवार के माध्यम से मेडिया के सोशल मेडिया के माध्यम से हमने सभी चीज का जवाब और मैंने अभी दिखाया इसी चीज को कि ये जवाब हमने जनता को भेज दिया है अब मेरे फोन पर बहुत एमर्जनसी हो तभी कि नहीं को फोन करने के आवस सकता है क्योंकि हमारे पास एक लंबी फोज है पदाधिकारियों का और राजस्वन्याले का सीओ है डिसी एलार है एलिशनल कलेक्टर है कलेक्टर है कमिशनर है और हमारे सेकरेटरी है बिभिन विभाग के निदेशक है तो ये पूरा हमारा जो है एक सिष्टम है तो मैंने अपना नंबर 14 करोर राज के आवादी के लोगों को इसलिए सिर्फ दिया था कि मैं उनका questions जान सकू कि क्या क्या सवाल сорvay के लिए आ सकता है और जिस समय सर ये number जारी किया गया था उसमें बता दिया गया था कि आपके वगार के question आपसे लिया जा था क्या लोगों की क्या समस्या हैं वो समस्या है मुझे सुनना था और वो समस्या का हमने फिर कोश्चनायर त्यार करके उसका सारा जवाब सोशल मीडिया के माध्यम से हमने दे दिया है अब मंतरी के मोबाइल की आवस्यक्ता अब नहीं है क्योंकि सारा चीज सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पर उनका जवाब आ चुका है तो बहुत थारी जो उधेरबून की इस्तिती थी वो दूर हो गई है आपके जो सावालात थे वो मंत्री जी के पास पहुंच गया थे और उनके निराकरन के लिए जवाब भी दिया गया है विभाग की तरब से तो ऐसे में आप फोन करने की जरूरत नहीं है कर बहुत अधिक जरूरत हो तबी आप को कर सकते हैं वैसे जो आपके सावालात थे उनका निराकरन ढूंड लिया गया है और लगातार मीटिया के माध्यम से उसका जवाब भी दिया जारा है उमीद है आपको आपके सावालों का जवाब मिल गया होगा और निशित तरु पर कई ऐसे खास त दिलंबन की करवाई हुए तो अगर इसतर के शिकायते आएंगी जान छोंगी करवाई होगी इस बात से मंत्री जी तफाक रखते हैं और उमीद है लोगों के ज़ो सवालात थे inbox के सामने जो समस्याइंगे जो उधेरिबुन की इस्तिती है जो अस्मंजश की सिती है उसको क्यामा परसन मनीजु निजा के साथ संजे कुमार नुजेटीन पटना अधिक जानकारी दे रहे हैं निजुजेटीन संबात ताता संजे कुमार की अनुमती दे दी है और भस्टाचार को लेकर इनके खिलाफ एस्पेसल विजदेंस यूनिट यानि विशेश निगरानी इकाई ने अपने थाने में फाइयार दर्ज किया है इसमें संजीब हंस के अलावा उनकी पतनी और पीता गुलाब यादव के अलावा उनकी पतनी अं दर्ज किया गया है और जो महिला वकील है जिनोंने यौन सोसन कारूप लगाया था संजीब हंस और गुलाब यादव के खिलाब उनके खिलाब भी इस मामरे में फाइयार दर्ज किया गया है दरसल संजीब हंस ने लेंद दिन के कई साक्ष मिले थे उनको भी बुला कर इड पूस्ताच की थी तो उस महिला के खिलाब जो महिला वकील है उसके खिलाब भी F-I-R दर्ज किया गया है लिए पहले सभी जो एड़ी है वो इसी मामले में अपने यहां F-I-R दर्ज कर चुकी है और उसकी जान चल रही थी लेकिन अब इस मामले में मुश्किल और भर और इसे बीच आपको पतना से बड़े खरवता दे सिक्षिकों की ट्रांसफर पोस्टिंग का मामला जिसमें ट्रांसफर पोस्टिंग में देरी से नाराजगी देखी जा रही है टेट और एस्टिक पास नियोजित सिक्षक संग का एलान अक्तूबर में सडक पर उतरेंगे और राज़ भर के सिक्षक सडक पर उतर कर प्रदर्शन करेंगे सक्षमता पास सिक्षिकों के योगदान नहीं होने से नाराज हैं विपेसी सिक्षिकों का तबादला नहीं होने से भी उनकी नाराजगी बनी भी है 30 सितंबर तक राड़िस सरकार को अल्टीमेटम दिया गया है सीम नितीश कुमार और एसी एस सिधार से अफील भी की गई है कि 15 दिन के भीतर पदस्थापना की जाए अगर नहीं की जाती है तो सभी सिक्षक सड़क पर उतर कर एक बार फ़र से प्रदर्शिन करेंगे बेधिया के GMCH में बिजली नहीं होने के कारण मरीजों को काफी परेशानी हो रही है डॉक्टर टॉर्च की रोश्टी में मरीज और जक्मी का इलाज कर रहे है ताजमामला कैजवल्टी वॉर्ड के ड्रेसिंग रूम का है जहां एक लड़का गिर गया था और उसका कान कट गया था जिसके इलाज के डॉक्टर को टाका लगाना था लेकिन अस्पतार में बिजली नहीं होने के कारण डॉक्टर ने टॉर्च की रोश्टी में ही टाका लगाया भागलपुर के महसाधू गाओं में गंगा ने विकराल रूप धारन कर लिया है गाओं के मकान के साथ साथ जमीन भी अब गंगा के आगोश में समा रही है लगतार तेज कटाओ जारी है तेज हवा और गंगा के जलस्तर में व्रधी होने के कारण कटाओ काफी तेज हो गया है ये घर है गंगा के किनारे रहने वाले राजिंद्र मंडल का जो गंगा के किनारे आ चुका है और कभी भी गंगा के आगोश में समा सकता है राजिंद्र मंडल और उनका परिवार लगतार हो रहा है उनका कहना है कि नोने बहुत महनत से अपना आशियाना बनाया था लेकिन आज सब कुछ गंगा में विलीन हो रहा है अब जाएं तो कहा जाएं उनका कहना है कि अगर सरकार पहले थोड़ा ध्यान देती तो शायब उनका घर बच जाता लेकिन फ्लंड फाइटिंग का काम ठीक से नहीं हुआ पट्टा में DRI की टीम ने बड़ी कारवाई की है सोनपूर और खगडिया से 700 कच्छुआ जब्द किया गया है साथी साथ तसकर को भी गिरफतार किया गया वनिभाग और आर्पिएफ की मदद से ये कारवाई की गई है तंत्र मंदर के लिए कच्छुए की तसकरी की जा रही थी पीम विश्व करमाई ओजना के तहत पतना के गांती मदान में व्यपार और प्रदर्शनी मिले का आयोजन किया गया है हस्त शिल्प कलाकार अपनी कलाओं के साथ पहुँचे अलग-अलग स्टॉल पर उनकी कला नजर आ रही है विश्व पत के भगवान विश्व के पद चिन भी पत्थर पर बनाकर कलाकार इस प्रदर्शनी मिले मिले कर पहुँचे है गांधी मैदान से इस खबर पर और अधिक जानकारी दे रही है नियू जेटीन समवापत ताता वीनीता मिश्रा प्रदर्शनी मिले का आयोजन किया गया है तीन दिवसिये इस प्रदर्शनी में कई ऐसी कलाएं हाश्ट सिल्फ आपको आसानी से मिल जाएंगी यहाँ पर गया से आये हुए जो बेवपारी है उन्होंने अपना स्टॉल लगाया है और जो लकडी की नकासी है वो आपको जरूर पसंद आएगी यहाँ देख सकते हैं असोकस्तम और कई सारे जो खुबसूरत लकडी की नकासी है वो यहाँ की गई है विष्णुपद यानि भगवान विष्णु के जो पैरों के निशान है उसकी कलाएं भी यहाँ नजर आ रही है खुबसूरती इन अहाँ सिल्फ कलाकारों की और यह लोग सब कुछ खुद से बनाते हैं विष्णुपद मंदिर निर्वान होने के लिए जब आये थे लिया वाई होल करेंद और की महारानी तो हम लोग का जो गौट समाज के लोग है उनको पत्रकटी अस्तान दिया गया था विक्री अभी है नहीं बत एक एक्जिबिशन के तोर पे है यहाँ पर हाँ लोग आ रहे देख रहे हैं पसंद भी कर रहे हैं खरीदने का मने खरीद भी रहे हैं पीम विश्व कर्मा योजना के तहट तीन दिवसी दोपार्था प्रदर्शनी मिले कायजन किया गया है जिसमें हश्त सिल्प के कलाओं से लोग अबगत हो रहे हैं विनेदा मिश्रा निउजेटीन पटना बिहार में डेंगू की डंक से लोग लगतार बिमार पढ़ते जा रहे हैं और सक्षिल जादा मरीजों की संख्या पटना में हैं भागलपूर में भी डेंगू ने दस्तक देदी है JLNMCH के डेंगू बोड में चार मरीज डेंगू पॉजिटेव में बुखार आने पर दस और भी मरीजों को भरती कराया है बताया जा रहा है कि एलाइजा टेस्ट के लिए सैंपल भीजा गया है रेपोर्ट आने के बाद देंगू की पुष्टी होगी इस खबर पर और अधिक जानकाई दे रहें नियुजिदीन समवात ताता आशी शुंज़न देंगू के लिए टीस बेड़े अलॉट भी बनाया तयारी की गई है उसके लिए नेट नेट वर रहा है नेट का इंजाम है वागिं मसीन बगर इंजाम है यहां पे और आइसोलेशन का मने बेट के दूरी बनाएगे गए उसके फिटके पाचार फिटकर रखा हुआगा है देंगू के मरीजों के मिलने का सिलसिला जारी है पत्ना में सबसे अधिक मरीज है वहीं हागलपूर में भी चार मरीज यहां देंगू के पॉजिटिव आज मिले हैं और सभी का हिलाज जवाहर लान नेहलू टीकिसास्पतार के फिर्विल्केटेड बार्ड में जो है यहां पर तीस बेड बनाये गए बहुत और उनमें जो है शारी विवस्ता की गई है कि मरीजों को कहीं से कोई परिषानी नहीं हो मुसहरी दिया गया है और डॉक्टर जो है लगातार यहां पर आकर जो है मरीजों जो हें यहां पर भखती हैं जिनका टेस्ट ये भी गया हुआ है दस ऐसे मरीज कैस के लिए भुझा गया है उनका बड़ सेंपूल मूनें थैंसे हम सहीं आपको बखार था पाद जिन्ग निकला है कब लेकर ओए थे इसे黄ड़ा Time बहुत अच्छ अच्छ वेपनी सिकाथ है जिन्गो निकला है तो और है जाएए जायाए जैसे बीड़ों की तंक्या में बहुत है वैसे बेडों की भी वैवस्ता की जाएगी उन्होंने दावा किया है कि अस्पताल में सारी वैवस्ता है कहीं से भी मरीज को कोई दिकत नहीं होगी आसी स्रण्यन न्यू जेटीन भागल को और लंबे अर्से के बाद पता के मौरिया लोग परिसर में रौनक लोटने वाली है मौरिया लोग परिसर में जल्दी खाने पीने के दुकाने सजने वाली है शेर के लोगों की चैल कदमी मौरिया लोग में जल्दी नज़र आएगी इसके लिए काम शुरू भी किया गया है बताया जा रहा है कि दशहरा के पहले परिसर को साफ सुत्रा बनाया जाएगा और वहाँ पर फुड काउंटर लगाये जाएगे इस खबर पर और अधिक जानकाई दे रही है मौरिया लोक की रौनक एक वार फिर से लोटने वाली है मौरिया लोक में एक वार फिर से खाने पीने के दुकान सजने वाले है इसके लिए बैठक शुरू हो गई है मौरिया लोक में फिलहाल सन्नाटा नजर आ रहा है और सिर्फ अभी नहीं, पिछले कई महीनों से मौरिया लोक सुनसान हो गया है लेकिन एक वार फिर से लंबे अर्से के बाद, शहर की लोगों की चहल कदमी मौरिया लोक में बठने वाली है शनिवार को नगर निगम के अभियनताओं की टीम ने परिसर का निरक्षन किया दशहरा से पहले परिसर को साफ सुत्रा और सुन्दर बनाने की कवायद हो रही है यहाँ पर आठ फूड एक क्योर भी बनाने जाने वाले हैं इसके लिए भी तैयारी शुरू कर दी गई है नगर निगम के अधिकारियों और दुकानदारों के साथ शुक्रवार को इस विश्यप पर बैठक की गई थी इसी के मद्दे नजर मौरिया लोक का सौंधरी करन को लेकर अभियनताओं की टीम ने निरेक्षन किया हाला कि मौरिया लोक की सुंधरता बढ़ाई गई है कई सारे खुबसूरत पेंटिंग्स भी यहां किये गए हैं लेकिन इसका और सौंधरी करन किया जाएगा लोगों की चहल कदमी नहीं है उसे शुरू किया जाएगा यानि फूड काउंटर एक वार फिर से मौरिया लोक में नज़र आएंगे लोगों की चहल कदमी नज़र आएगे और मौरिया लोक एक वार फिर से लोगों की उपस्थिती यहां नज़र आने वाली है विनिता मिश्रा निउस एटीम पटना पटना के फुलवारी शरीफ के कुरकुरी हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर को स्वास्त मंत्री मंगल पांडे रें एक साथ एक हजार टीका करण कॉर्डनर की सौगात दी है हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर से स्वास्त मंत्री मंगल पांडे ने टीका करण कॉर्डनर का आज उधाधन किया है और शुवारंब किया है आदर्णिय प्रधानमंती नरेंद मोदी जी और मानिय मुक्मंत्रे से निनिति उसकुमार जी कि ये सदय विक्षा रही है कि जो समाज में हमारे बच्चे हैं और जो गर्वती महिलाएं हैं उनको जितने प्रकार के टीके दिये जाने चाहिए वो सभी टीके उनको दिये जाएं तो टीका करन की सुविधा बढ़ाई जाए और इसी द्रिश्टी से आज बिहार राज के अंदर एक हजार केंद्रों पे नए तरीके से प्रतिरक्षण के अंदर खोले गए हैं टीका करन के अंदर खोले गए हैं और एक हजार सेंटर पे अब आज के बाद से सोमवार, मंगलवार और विरस्पतवार को तीके प्रती सब्ता लोगों को दिये जा सकेंगे। लेकिन 95% लक्ष जो है उसकी प्राप्ती जल्द करनी है इसको लेकर स्वास्त विहाग ने एक बड़ा टार्गेट दिया है और अधिकारी जो है इसको लेकर एक तरह से आत्मसात करने में भी जूट गये हैं। अधिकारियों के मेरे बगत से बड़ा घोटा ला किया गया है। और फिलाल इस विल्टर में अभी के लिए बस अतना ही आप देखते रहें नियूज सेटीन बिहार जार्कृट। पद्पुर्ब़्स